SH Fashion World. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनाना, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो। अगर आप कुछ भी जालीदार बनाना चाहते हो, थोड़ी बहुत आप चाहते हो कि डिज़ाइन में थोड़ी बहुत जाली हो, तो प्लीज़ इस डिज़ाइन को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप चाहते हो कि अब मुझे बहुत ईजी डिज़ाइन बनाना है और बाकी वो जालीदार हो, देखने में सुंदर हो, तो आप इस डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो। सो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं फाइव के मल्टीपल में फंदे, ठीक है। ये जो डिज़ाइन है हमारा five plus five plus five plus five इस तरह से चलेगा। बाद में आपने टू एक्स्ट्रा एज स्टिच रख लेने हैं। जैसे कि मैं आपको सेवनटीन फंदों, आप टेन के मल्टीपल में भी इस डिज़ाइन को एडजस्ट करने के लिए डाल सकते हो, तो फाइव के मल्टीपल में भी आप इस डिज़ाइन को डाल सकते हो, ठीक है। बाद में आपको एक्स्ट्रा दो फंदे डालने होंगे जो कि आपके एज स्टिच में काउंट होंगे। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सेवनटीन फंदे डाले हुए हैं, सत्रह फंदे मैंने यहाँ पर लगाए हुए हैं इस डिज़ाइन में। अब पाँच से गुणा करके पंद्रह और प्लस उसमें दो करके सत्रह फंदे मैंने यहाँ पर लगाए हुए हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सबसे पहले आप बॉर्डर डाल लीजिए नीचे। बॉर्डर के बाद आपने क्या करना है, पहली रो सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड से, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब देखिए पहली रो सीधी तरफ से क्या करेंगे, पहले फंदे को हमने सीधा उतारा। अब यहां से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे सीधे, one two three four five, पांच फंदे में देखिए मैंने यहाँ पे सीधे बना लिए। उसके बाद यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, जाली डालेंगे। जाली डालने के लिए हमने धागे को घुमाना है। उसके बाद यहाँ पर आगे वाले पांच फंदे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ये देखिए पांच फंदों में इस तरह से नीडल को डाला। अब इसको बैक साइड को ले गए, ठीक है। अब धागे को घुमाना है। अब आप चाहे तो एक बार अब इन पांच फंदों का एक फंदा भी बना सकते हो, और आप चाहे तो इस तरह से मैं पहले तीन फंदे इन इसके ऊपर से उतार दूंगी। ये देखिए क्योंकि पहले फंदे थोड़े से टाइट हैं तो मैं एक दो दो करके भी आप उतार सकते हो। पांच फंदों का हमने ये एक फंदा बनाना है, ठीक है। तीन, ये चार और ये पांच, ठीक है। मैंने यहाँ पे ये पांच फंदे इस तरह से उतार लिए। अब उसके बाद फिर से जाली डालेंगे। अब ये देखिए शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हमने फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। क्या रिपीट करना है ध्यान से देख लीजिए। पांच फंदे हमने सीधे बनाए, जाली डाली, पांच फंदों का एक किया, फिर जाली डाली, अब फिर से पांच फंदे सीधे, वन, इसी तरह से हम पूरी रो ये कंप्लीट करेंगे। टू, थ्री, फोर और ये फाइव। ये देखिए इस तरह से। अब लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचेगा, जो एज स्टिच है उसको हमने सीधा बुनाई कर लेना है। ये हो गई हमारी रो वन राइट साइड से। ये रो टू पर रॉन्ग साइड से, रो टू को ध्यान से देखिए क्या करेंगे। रो टू और जितनी भी हमने रॉन्ग साइड की रोज बनानी है वो सारी हमारी उल्टी ही पड़ेंगी। ये डिज़ाइन की एक खास बात है कि ये सिर्फ राइट साइड से पड़ता है और बाकी रॉन्ग साइड से सारी रोज हमने उल्टी ही बनानी होती है। जो जाली वाला फंदा है उसको देखिए हमने इस तरह से बुनाई करना है। ये देखिए, ये इस तरह से हम जाली वाले फंदे को बनाएंगे, बाकी सारी रो ये हमने उल्टी ही बुनाई करनी है। तो सेम रॉन्ग साइड से हम इसी तरह से बनाएंगे सारी रो, इसलिए मैं रॉन्ग साइड की रोज आपको अब नहीं बताऊंगी, सिर्फ राइट साइड की रोज।
अब आ जाइए रो बताऊँ।
थ्री पर राइट साइड से थर्ड रो सीधी तरफ से ध्यान से देखिए क्या करेंगे। पहला फंदा सीधा उतारा, फिर पांच फंदे सीधे, वन, यहाँ से रिपीट पैटर्न भी स्टार्ट करेंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए पांच फंदे सीधे। देखिए शुरू का एक एज स्टिच है, इसको छोड़ दिया, यहाँ से हमने अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट कर दिया। पांच फंदे, one two three four five, पांच फंदे सीधे बनाए। अब यहाँ पे देखिए जो जाली वाला फंदा, यहाँ पे देखिए हमने जाली डाली थी, इस फंदे को हम सीधा बुनाई करेंगे। ये वो फंदा है जहाँ हमने पांच का एक किया था, तो यहाँ पे हमने फिर से जाली डालनी है, एक फंदा सीधा बुनाई करना है, फिर से जा, जाली डालेंगे, एक फंदा फिर से सीधा बुनाई करेंगे। अब देखिए ये शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हम फिर से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब देखिए जो हमने पांच का एक फंदा बनाया था वो उसकी वजह से हमारे फंदे कम हो गए थे, लेकिन इस रो में हमारे जो पूरे पांच फंदे यहाँ पे हो गए हैं, वो फंदे हमारे पूरे हो गए हैं। देखिए दस फंदे हमारे पास यहाँ पे हो गए हैं, one two three four five six seven eight nine ten, ten फंदे हमारे यहाँ पर हो गए हैं। तो यही टेन फंदे हमने रिपीट करने हैं आगे भी। अब देखिए लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, ये पांच हमारे पैटर्न के सीधे बनेंगे, sorry one two three four five, और लास्ट के फंदे को भी हमने सीधा बुनाई कर लेना है। अब आ जाइए रो फोर पर, तो रो फोर रॉन्ग साइड से पूरी आपने उल्टी बनाते हुए कंप्लीट कर लेनी है। तो अब देखिए फोर्थ रो मैंने यहाँ पे बना ली है। अब आ जाइए रो फाइव पर राइट साइड से, ठीक है। तो फिफ्थ रो राइट साइड से क्या करेंगे, ये रो पूरी हमने सीधी बुनाई करते हुए कंप्लीट करनी है। पांचवी रो सीधी तरफ से सारी सिलाई हमने सीधी सीधी बुनाई करते हुए कंप्लीट करना है। उसके बाद सिक्स्थ रो रॉन्ग साइड से पूरी उल्टी बुनाई करते हुए कंप्लीट करें, क्योंकि सिक्स जैसे मैंने आपको बताया कि रॉन्ग साइड से सारी जो रो है हमने उल्टी ही बुनाई करनी है। तो उसके बाद आप छठी रो भी रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर लीजिए उल्टी बुनाई करते हुए।
सेवन पर राइट साइड से सातवीं रो सीधी तरफ़ से सातवीं सिलाई। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, हमने ध्यान से समझिएगा। ये वाला जो डिज़ाइन है, अब हमने यहाँ पे शिफ्ट करना है इधर और इधर, ठीक है? यहाँ पे हमारा डिज़ाइन ये हाफ़ हो जाता है। तो अब देखिए क्या करेंगे, पहली फंदे को सीधा उतारा। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, जाली डालेंगे, आगे वाले जो पाँच फंदे हैं, वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। आगे वाले जो पाँच फंदे हैं उसमें सिलाई को पीछे की तरफ़ से इस तरह से किया। अब पाँच फंदों का एक फंदा बनाना है। आप चाहे तो पाँच फंदों को एक बार भी एक बना सकते हो, या आप चाहे एक, दो दो, तीन फंदे करके इस तरह से भी उतार सकते हो, अगर आपको इजी लगता है, ठीक है। वैसे पाँच फंदे एक बार में करना मुश्किल हो जाता है, इसीलिए ये एक एक करके उतारने से आसान रहता है। तो अब फिर से जाली डालेंगे, फिर पाँच फंदे सीधे, सेम वैसे ही डलेगा जैसे हमने पहली सिलाई में डाला था, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। अब देखिए शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, जाली डालेंगे, वन, टू, थ्री, फोर और ये फाइव। पाँच फंदों का हम एक फंदा बनाए बनाएँगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से करते जाइए। ये मैं दो दो करके फंदे इसके ऊपर से उतार रही हूँ। ये देखिए हमने पांच फंदों का एक फंदा बना लिया। लास्ट में फिर से जाली डालेंगे और लास्ट के फंदे को सीधा बुनाई कर लेंगे। ये हो गई हमारी सेवन राइट साइड से। अब आ जाइए रो एट पर रॉन्ग साइड से, तो इसको हमने पूरा उल्टा बुनाई करते हुए कंप्लीट करना है, ठीक है। रॉन्ग साइड की सारी रो हमने उल्टी ही बनानी है। तो अब आ जाइए रो नाइन पर राइट साइड से। इसमें देखिए क्या करेंगे, पहले फंदे को सीधा उतारा। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे, फिर से जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए अब शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। क्या रिपीट करना है, एक फंदा सीधा बुनाई किया, जाली डाली, सीधा बुनाई किया, जाली डाली, सीधा बुनाई किया, फिर पांच फंदे सीधे, ठीक है। इसी तरह से हमने ये पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है इस तरह से बुनाई करते हुए। अब लास्ट में भी देखिए यहाँ पे ये हमने बना लिया। अब लास्ट के फंदे को हमने सीधा बुनाई कर लेना है। अब आ जाइए रो टेन पर रॉन्ग साइड से, तो इसको हमने पूरा उल्टा बुनाई करते हुए कंप्लीट कर लेना है।
अब आ जाइए रो इलेवन पर, राइट साइड से ग्यारहवीं रो सीधी तरफ से। तो इसमें क्या करेंगे, इस रो को पूरा हम सीधा bunai करते हुए कंप्लीट करेंगे। रो इलेवन राइट साइड से पूरी सीधी bunai करते हुए कंप्लीट करेंगे और उसके बाद रो ट्वेल्व रॉन्ग साइड से हम पूरी उल्टी bunai करते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये दोनों रो हमने bunai करके कंप्लीट। तो देखिए रो ट्वेल्व तक बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही ट्वेल्व रो हम बनाते जाएंगे, यही बारह रो हम रिपीट करते जाएंगे और एक ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन क्रिएट करते जाएंगे। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मेक श्योर आपने वीडियो को लाइक किया है, चैनल को सब्सक्राइब किया है अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। ये देखिए आप रॉन्ग साइड से इस तरह से दिख रहा है ये।